ICC Cricket World Cup 2013 का छटा मुकाबला New Zealand और New Zealand के बीच सोमवार 9 October को राजीर गांधी इंटरनेसनल स्टेडियम हैदराबाद में खेला जाएगा इस मुकाबले में आप New Zealand के सलामी बल्लेबास J1 Conway बरदाव खेल सकते हैं Conway शानदार फॉर्म में हैं और इंग्लैंड के खिलाफ 152 रनों की विस्पोटक पारी खेलने के बाद अब नीदरलैंड के खिलाफ मुकाबला खेलने वाले हैं यह बल्लेबास मैदान पर समय बिता कर एक लंबी पारी खेलते हुए आपको काफी सारे पॉइंट जिता सकता है Conway अब दक New Zealand के लिए 23 ODI मैचों में 1026 रन बना चुके हैं ऐसे मैवे कपतान के तौर पर एक अच्छी पिक होंगे तो अब तक इन दोनों ही टीमों के भी चारों काबले खेले गए हैं जिस पे से चारों ही New Zealand ने जीते हैं नीदरलैंड अब तक ODI क्रिकेट में एक भी मुकाबला New Zealand की खिलाफ नहीं जीत पाया है आज क्रिकेट एन मोर ने अपनी ड्रीम 11 टीम में विकेट कीपर के तौरबल डेवन कॉनवे को चुना है बल्ले बाजी करेंगे केन विलियमसन, डेरिल मिचिल और ग्लैन फिलिप्स और राउंडर है कॉलन एकरमेन, मिचिल सेंटनर, रचिन रविंद और बैस जे लीडे गिन बाजी करेंगे ट्रेंट बोल्ट, मैट हैंडरी और लोगन वैन बीक कप्तान हमने बनाया है डेवन कॉनवे को वहीं हमारे कप्तान है बैस जे लीडे क्या हो सकती है निज़लैंड की संभावित प्लेंग 11, टीम में डेवन कॉनवे, रचिन रविंद, केन वीलियमसन, डेरिल मिचिल, टॉम लेथम, ग्लैन फिलिप्स, मार्क शैप्में, जेम्स नीशम, मिचिल सेंटनर, मैट हैंडरी और ट्रेंट बोल्ट नज़र आ सकते है बात करेगर निज़लैंड की संभावित टीम की तो टीम में विक्रम जी सिंग, मैक्स ओडाड, कॉलन एकरमेंड, बैस जे लीडे, तेजा निदाम नीरू, स्कॉट एडवर्ट, शाकिप जुलपीकार, रिलोफ वेंडर मरवे, लोवन बैंड बीक, आरियन दथ, और पॉल बैन मिकी रे नजर आ सकते हैं, ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहें, करकेट एन मोर के साथ, धन्यवाद